भाईयों हम सभी लोग यही चाहते हैं कि हमारे घर के बच्चे संस्कारित हों और आगे चलके हमारा नाम लोसन के रहें छेतर का नाम लोसन के रहें प्रण तो सबसे महत्पून बात यह है कि सबसे पहले हमें संसरित होना चाहिए और बच्चों को बहुत कुछ बताने की आउत्सक्ता नहीं होती है क्योंकि वो आपको ही पढ़ते हैं हम को ही पढ़ते हैं हम क्या करते हैं वो सामने भले ही ना करें लेकिन उएक एक लाइन एक एक चीज का रह्म करते हैं उनकी दिमाग वह होती है और आपसे जब बच्चे अलग होते हैं तो उसको प्रैक्टेरी रूप से करते हैं अब आप फुद ही समझ जाएं अच्छा कारे हो या बुरा कारे हो जो भी आप का संसकार वो देखेंगे उसको जरूर खाले करेंगे पूरा अक्षार सा पूर्ण करने का प्यास करते हैं इसलिए हम सब को चाहिए हम घर में हैं तो बच्चों के सामने अच्छा संस्कार दें जो उचित हो वही करें जिससे कि बच्चे पर कोई बैट एफेक्ट न पड़े और हम सब को संसकार देने के लिए बहुत साउधान रहना पड़ता है और यह देखना पड़ता है कौन सी की बच्चों के सामने हमें बोलनी चाहिए क्या नहीं बोलना चाहिए क्या करना चाहिए क्या नहीं करना इच्छा तो सभी की है कि हमारा लड़का आई-एस बने और आगे चलकर बहुत बड़ा अथिकारी हो लकिर कारण यह होता है कि हम एक एक दिन का जो समय बच्चों के सामे जतीत करते हैं वह समय किन कंडीशन में किन सिचुएशन में और कैसा हमारा परफार्मेंस रखता है वह सब बहुत माइन रखता है और यही बच्चे को प्रभावित करता है ये वीडियो मैं आप लोग को सामने इसलिए प्रसुत कर रहा हूं कि अप एक्षा तो सभी करते हैं लेकिन खुद अपना आचरान बिवहार उस धंग से नहीं प्रसुत कर पाते हैं जैसा कि हम बच्चों के अंदर चाहते हैं क्योंकि अरस्तु ने भी लिखा है कि फाइमिली इस दे प्राइमरी स्कूल आप सिटिजन सी परवार ही नागरिक्ता की प्रसंपाट साला है और परवार जैसा रहेगा वैसे ही बच्च की खालो करेंगे सबसे महत्यकूर बात यह है कि बच्चा जब गर्व में रहे तो जो उसकी मा है जैसा सोचती है जैसा विचार लाती है वो बिना कुछ पढ़ाये ही उसके मस्तिस्क पर अपने आप अपलोड हो जाता है और आगे चलकर हम जितना सिक्षा उसको नहीं दे सकते उतना वो गर्व में ही पढ़ लेता है फिर जब बच्चे का जन्म होता है तो वो एक-एक चीज आपकी पढ़ता है तो हम खुद भी सुधर हैं खुद बच्चों के सामने संस्कारित बने और यह लड़का मेरी बेट सामस्रा का नाती है धन्यवाद